Theory of evolution, कैसे मछली से बना इंसान। जी हाँ, इस वीडियो में आज हम आपको बताएंगे कि इंसानों के साथ कैसे धोखा हुआ है। हमारे पूर्वज बंदर नहीं बल्कि ये मछली है। तो आइए शुरू करते हैं। अब तक बंदरों को ही हमारा पूर्वज कहा जाता था, लेकिन एक नए शोध से पता चला है कि इंसान की सबसे पुरानी पूर्वज एक मछली है। इस मछली के जीवाश्म एक सौ तीस साल पहले मिली थी। तब से अब तक ये मछली रहस्य बनी हुई थी। एक सदी से भी पहले स्कॉटिश खदान से अनोखे जीवाश्म की खोज की गई। ये अवशेष थे बिना दांत वाली ईल जैसे कि एक जीव के, जिसका कंकाल कार्टिलाजिनस था। वैज्ञानिकों ने इसे पैलियोस्पॉन्डिलस गुन्नी नाम दिया। अब एक सौ तीस सालों के बाद हाई रिजोल्यूशन इमेजिंग का इस्तेमाल करके शोधकर्ताओं ने आखिरकार ये बताया है कि ये रहस्यमयी मछली हमारे सबसे पुराने पूर्वजों में से एक हो सकती है। नया शोध नेचर जर्नल में प्रकाशित हुआ है। टोक्यो यूनिवर्सिटी में जीवाश्म विज्ञानी और शोध के लेखक तत्सुया हिरासावा का कहना है कि इस छोटी मछली के अब तक रहस्य बने रहने के पीछे दो कारण हैं। पहला तो इसका छोटा आकार, जो केवल दो पॉइंट चार इंच का है, और दूसरा ये कि जीवाश्म ने अपने आकार को काफी सिकोड़ लिया है। जी हाँ, इस नए शोध से पहले वैज्ञानिक ये जानते थे कि पैलियोस्पॉन्डिलस मध्य देवोनियन युग में पाई जाती थी, यानी कि करीब उनतालीस पॉइंट आठ से अड़तीस पॉइंट पाँच करोड़ साल पहले। इस मछली में अच्छी तरह से विकसित पंख थे, लेकिन हाथ या पैर नहीं थे। और मजे की बात यह है कि इसके दांत भी नहीं थे, जबकि उस समय के ज्यादातर कशेरुकियों में दांत पाए जाते थे। जी हाँ, दो हज़ार चार में शोधकर्ताओं ने अमेरिकन साइंटिस्ट जर्नल में रिपोर्ट किया था कि पैलियोस्पॉन्डिलस एक प्राचीन लंग फिश थी। दो हज़ार सोलह में जूलॉजिकल लेटर्स जर्नल में प्रकाशित एक शोध के मुताबिक ये हैगफिश की रिश्तेदार थी। एक साल बाद ऑस्ट्रेलियन नेशनल यूनिवर्सिटी की एक टीम ने कहा कि ये आधुनिक शार्क की तरह एक कार्टिलाजिनस मछली थी। कैनबरा में ऑस्ट्रेलियन नेशनल यूनिवर्सिटी में मटेरियल्स फिजिक्स में रिसर्चर और शोध की लेखक यूजी हू का कहना है कि अजीब जानवर पहली बार अठारह सौ नब्बे में खोजा गया था और इस खोज के बाद से वैज्ञानिक हैरान थे और अब तक कोई भी वास्तव में इस जानवर की असली पहचान नहीं जानता है। आपको बता दें कि इसका रहस्य नई तकनीक से सामने आया है। हाल ही में हिरासावा और हू ने माइक्रो कंप्यूटेड टोमोग्राफी स्कैनिंग तकनीक की मदद से पैलियोस्पॉन्डिलस की हाई रिजोल्यूशन वाली डिजिटल इमेज निकाली।
ताकि सबसे सटीक डेटा इकट्ठा किया जा सके। स्कैन से कई चीजों का खुलासा हुआ। इसके आंतरिक कान में कई सेमी सर्कुलर कैनाल बने थे, जैसे कि आजकल की मछलियों, पक्षियों और स्तनधारियों के कान में होते हैं। आपको बता दें कि शोधकर्ताओं को क्रेनियल फीचर भी दिखे, जिसकी वजह से पैलियोस्पॉन्डिलस को टेट्रापोडोमोर्फ्स ग्रुप में रखा गया। इस समूह में चार पैरों वाले जीव और उनके जैसे जीव रखे जाते हैं। इन खास बातों से पता चलता है कि पैलियोस्पॉन्डिलस सिर्फ सामान्य टेट्रापोडोमॉर्फ नहीं हो सकता है, ये सभी टेट्रापोड्स का पूर्वज हो सकता है। लेकिन कुछ सवाल फिर भी बाकी हैं। भले ही इस मछली का रहस्य अब सामने आ गया है, लेकिन कई सवाल फिर भी बने हुए हैं। टेट्रापोडोमोर्फ में आमतौर पर दांत होते हैं, लेकिन पैलियोस्पॉन्डिलस में नहीं थे। इसमें कोई दूसरा अंग नहीं था, जबकि इसके सबसे करीबी रिश्तेदारों में थे। इस पर शोधकर्ता कहते हैं कि हो सकता है कि पैलियोस्पॉन्डिलस में दांत और पैर समय के साथ गायब हो गए होंगे। ये भी हो सकता है कि पैलियोस्पॉन्डिलस का ये जीवाश्म इसके लार्वा या इसकी युवावस्था का हो। शोधकर्ताओं के मुताबिक इस पर अभी भी बहुत काम किया जाना बाकी है। फिलहाल इसी तरह रोचक जानकारियों से अपडेट रहने के लिए आप देखते रहिए सिर्फ और सिर्फ the curious keeda. अगर आप हमारे channel the curious keeda पर नए हैं तो हमारे channel को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करना बिल्कुल न भूलें।